आप सभी को मेरा प्रणाम हर्वल रेमिडी जे नेचर स्टे जर्म आपका स्वागत है मेत्रो आज रेस्पायर्टरी एल्मेंट्स को ठीक करने वाले सोस्षन संबंदित रोगों को दूर करने वाले औस दिये प्लांट की चर्चा कर रहे हैं बारलेरिया क्रिस्टाटा एलबा वाइट कलर के आप इसके फ्लावर्स देख रहे होंगे सुन्दर वाइट कलर के फ्लावर्स का उप्योग आप घरों में और्नामेंटेशन परपस के लिए घरों की सुन्दरता बढ़ाने के लिए इस प्लांट का गमलों में संदक्षित कर सकते हैं इस प्लांट को गमलों म बनाकर सेवन कर सकते हैं और यह गुलकंद सभी प्रकार के लंग्स की समस्यां को दूर करता है तो आप इससे एंथर्स को निकाल लीजिए गुलकंद बनाते समय टेस्ट इसका हो जाता है और क्वालिटी भी आपके गुलकंद की काफी अच्छी हो जाती है मित्रो गुलकंद एक आईरवेदिक फॉर्मलेशन है और बराबर मात्रा में जब आप इसके फूल और मिस्ट्री काच के कंटेनर में बराबर मात्रा में लेकर धूप में रखते हैं तो 15 दिन के अंदर इसका गुलकंद तयार हो जाता है और जो गुलकंद बनके आया है यह ब्रोंकायटिस की समश्चा को दूर करने के लिए अस्त्मा की समश्चा को दूर करने के लिए सांस लेने में दिक्कत आती हो उसको ठीक करने के लिए TB की समझा हो, Tuberculosis की समझा हो, उसको दूर करने के लिए Lungs की weakness, चाहे वो किसी भी कारण से हो Antibiotics के side effect के कारण या पुराने bacterial fungal infection के कारण या by birth, Lungs अगर आपके कमजोर है तो ऐसी हर प्रकार की समझा को ये दूर करता है Lungs को strength provide करने का कारे करता है मित्रो छोटे बच्चों में मौसम बदल ते समय आम तोर पर खासी हो जाती है तो उन बच्चों के लिए आप क्या कर सकते हैं इसके पत्र को आप कलेक्ट कर लीजे ड्राइ कर लीजे और ड्राइ करने के बाद इसकी राख बना लीजे और उस राक में सहद मिलाकर बच्चे को दिन में दो से तीन वार आप चटाएंगे मातरा एक समय में दो ग्राम तक दे सकते हैं दो से तीन वार जब बच्चे को चटाएंगे तो लंग्स के अंदर जमा हुआ कफ निकल जाएगा आसानी से बच्चे की खांसी दूर हो जाएगी स्वांस लेने में अगर समस्षा आ रही हो तो वो भी ठीक हो जाती है मित्रो इसका जो जूस होता है उस जूस के अंदर अगर आप 10 ml जूस ले लीजे 10 ml जूस के अंदर 2 ग्राम जीरा पाउडर मिला लीजे और 2 ग्राम जीरा पाउडर मिला कर दिन में 2 बार अगर सेवन करते हैं तो यूवा वस्था में नॉक्ट्यूरल इजेकुलेशन होने की जो समस्षा होती है नाइट हॉल की जो समस्षा होती है सुपन दोस की जो समस्षा होती है वो आसानी से ठीक हो जाती है यह वात्पित कफतीनों के समन में बहुत अच्छा कार्य करता है साथियो इसकी नीचे जो जड़ निकलती है उस जड़ के अंदर स्नेक बाइट, स्कॉर्पियन बाइट या किसी इंसेक्ट बाइट के कारेंट जो शरीर के अंदर जहर फैल जाता है इंफ्लामेशन हो जाती है, रेडनेस हो जाती है, घाव बन जाता है, उसको समन करने की छमता होती है तो इसकी जड़ को आप सुखा कर रख लीजिए और आव सकता अनुसार आप उसका काड़ा बना कर भी सेवन कर सकते हैं बोडी को डिटॉक्स करने के लिए, और अगर ऐसी कंडिशन है कि किसी इंसेक्ट का काटा हुआ है और आपको पता नहीं है कि किसने काट लिया है तो ऐसी अवस्था में आप उसका डिकॉक्षन बना कर सेवन करा सकते हैं और पत्र के पेस्ट बना कर पुल्टिस भी बान सकते हैं रुमेट्वाइड आर्थाइटिस की समश्चा है तो पत्र का पेस्ट बना कर बान दीजे और मोसम बदलते समय वाइरल फीवर भी बहुत कॉमन समश्चा है वाइरल फीवर में आप एनालजेसिक भी लेते हैं आप एंटिबाटिक्स का विशेवन करते हैं छोटे बच्चों को एनालजेसिक और एंटिबाटिक्स का साइड इफेक्ट गेर लेता है बच्पन से ही लंग्स भी हो जाते हैं और अगर सही अमाउंट में या फिर बार- बार हम ऐसी मेडिकिसन का इस्तमाल करते हैं तो टाइफाइड होने का भी खत्रा बना रहता है इंटेस्टाइन में हामफुल बैक्टिरिया अपना स्पेस बना लेते हैं और विबिन परकार के जब एंटिबाटिक्स हम लगातार खाते रहते हैं तो इम्यूनिटी और कंप् पत्र का डिकोक्षन बना कर सेवन कीजिए कैसा भी वाइरल फीवर हो उसको आसानी से दूर करता है ग्लेंडूलर स्वेलिंग्स जिसमें क्या होता है कान के नीचे सूजन हो जाती है यह लिंफ नोड की स्वेलिंग के कारण हो जाता है तो सूजन अगर आ गई है तो उसको भी दूर करने के लिए पत्र का डिकोक्षन बनाये सहद मिलाकर सेवन कीजिए विभिन्य प्रकार की ग्लेंडूलर स्वेलिंग को दूर करता है वाइरल फीवर को दूर करता है और माउत की हमारे मुख की औरल हाईजीनिसिती को बनाने के लिए औरल हाईजीन को मैंटेन समेल आना और सूजन का होना यह स समय Cats Kingdom होती है तो एकार्या को बीठीक करता है दातों में दर्द हो रहा है या दातों के मैं कीड़ा हो गया है तो है आप इसके ra 아닌 की जो यह तेहन्याब दातों कीजिए तो दातों के कीडों स्किन की प्रॉब्लम्स को ठीक करने वाला और कि प्रॉब्लम्स को ठीक करने वाला और प्लांट है ये बच्चे, बूढे, जवान हर एज ग्रूप के लोगों के लिए safety से दिया जा सकता है युवाव की nightfall के समझा हो उसको भी ठीक करता है बच्चों की lungs में congestion से सम्मंदित समझा हो बदलते मोसम के कारण viral fever की समझा हो उस सब को भी ठीक करता है आप इसको घरों की सुन्दर्ता को बनाये रखने के लिए और अपने उत्तम स्वास्ते के लिए गमलों में लगाईए सीड के माध्यम से और कटिंग के माध्यम से दोनों ही तरह से इसका propagation हो जाता है महिला है, beautification के लिए इसके flowers का paste बनाकर अपने चेहरे पे लगाती है चेहरे के glow को बढ़ाने के लिए, चेहरे की कांती को बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा ये कारिया करता है इस परकार से आप अपने दैनिक जीवन में इसको उप योग में ला सकते हैं अधिक जानकारी के लिए आप हमें comment कर सकते हैं, email कर सकते हैं और telephone के माध्यम से आप हमसे चर्चा भी कर सकते हैं, parameters भी ले सकते हैं इन्ही बातों के साथ कल फिर मिलेंगे, सुबह साड़ इच्छे वजे एक नए प्लांट के साथ तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार